अगर आप किसी को गिफ्ट देना चाहे तो आप ये मिठाई बनाना चाहेंगे। इसे बनाने में आपको बिल्कुल भी समय नहीं लगने वाला है और इसे हम बिना गैस जलाए बनाएंगे।
Welcome back to my kitchen. अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कीजिए।
इसे बनाने के लिए मैंने दो टेन रुपीज़ वाले oreo biscuit के पैकेट लिए हैं। इसमें से सबसे पहले हम जो क्रीम वाला पार्ट है उसे अलग करके और जो biscuit है उसका एक फ़ाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। अब इसका हमें एक डो तैयार कर लेना है। तो मैंने दो छोटे चम्मच पानी का इस्तेमाल किया है, आप इसकी जगह दूध इस्तेमाल कीजिए तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसके बाद इसकी हम छोटे-छोटे से इस तरीके से बॉल बना लेंगे। अब इसके बाद हम ग्राइंडर में आधा कटोरी शक्कर डालेंगे और दो इलायची डालेंगे। इसका हमें एक फ़ाइन पाउडर तैयार करना है, एकदम चिकनी शक्कर पीसनी है, मोटी शक्कर नहीं पीसनी है। अब इसके बाद इसमें हम दो टेबलस्पून डालेंगे मिल्क पाउडर और जो हमने क्रीम निकाला था biscuit से वो, और एक कटोरी नारियल का बुरादा। अब इस मिक्सचर को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसका अब हमें एक डो तैयार करना है। अब इसमें हमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बस ऐसे ही ये डो तैयार हो जाएगा। इसे बहुत ज़्यादा आपको मलना नहीं है, नहीं तो फिर इसमें से ऑयल रिलीज़ होने लगेगा। अब इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। तो हमने यहाँ पर इस मिक्सचर से थर्टीन बॉल्स बना के तैयार कर लिए हैं। अब एक बॉल को लेके हम इस तरीके से प्रेस करेंगे और कटोरी जैसा शेप देते हुए जो हमने चॉकलेट वाला बॉल बनाया उसे इसके अंदर रखकर इसे इस तरीके से हम अच्छे से सब तरफ से बंद कर देंगे और इसे एक लड्डू का शेप दे देंगे। देखिए बिना गैस जलाए कितनी बढ़िया मिठाई तैयार हो गई है। अब इसे हम पेपर कप में रख देंगे तो बिल्कुल हलवाई वाला लुक मिल जाएगा, एकदम दुकान जैसी मिठाई ये दिखने लगी। और ऐसे ही हम सारे लड्डुओं को तैयार कर लेंगे। थोड़े से पिस्ता के साथ इसे हम गार्निश कर लेंगे और कोई इसे कह ही नहीं सकता कि आपने इसे बिना गैस जलाए फटाफट से दस मिनट में तैयार की है। इसे देख के कोई यकीन नहीं करेगा कि आपने ब्लैक biscuit से वाइट मिठाइयाँ तैयार की है और इसका टेस्ट लाजवाब है और आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.